सारी बातनों का परिक्षन किया है और उसके बाद भी अगर हर्दय में ये प्रस्ट शेश है तो इसकी चिंता भी मानने भी रोईट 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 मैं माननी मंत्री जी से एक निवेधन करूंगा कि पूरे 36 गड़ में मैं भी पूरो में सरपंच रहा हूँ 2011 की सर्वे सुची 2002 की सर्वे सुची के अधार पे अवास योजना में सामिल हूआ लेकिन उस समय भी बहुत ऐसे परिवार है जो आज़ भी वह आवास सुची से वंचीत है कि Whenever यिंवेधन करूंगा कि जो वास्ट्रीत में जो पातरत्ता परिवार उसको पूरा आवास सुची में सामिल करने के निवेदान करना चलिए रुप भावना जी पुशिए इससे में आवास से संबन्दी थी एक जानकरी और एक प्रेश्ण भी है अभी जो गाओं में यहां जो तुलाब के किनारे जो निवासरत है उनको चुकि पट्टा उनका नहीं बन पाता है तो हर तरीके से आवास तो वन्ची थे तो कि आने वाले समय में कुछ योजनाय बनेंगी कि जो तुलाब के किनारे जो काफी सालों से जो बसाहत है उनके आवास के विशह में आगे क्या संभावना ये बहुत मूल कोशन है अद्ध्श महोदे तो मन्ती जी से यह पूछना चाहूँगी से लिए एक बार फिर बताएं तो क्या कहरें कलाब के ऊपर जो आवास बने हुए हैं क्या उनको भी पट्टे आवास दिया जा सकता है और उनकी कई पिडिया निकल चुकी 40-50 सालों से वही पर निवास ने पट्टे को और आवास का उनका प्रभधान नहीं है अभी जी मान अवास प्लस है उसको पिछली सब्कार भूल गई थी एक्चुली उसको पर काम ही नहीं हो पाया वहास प्लस कहते हैं उसमें उसको उसके आधार पर भी आठ लाक लोगों को आवास मिलना था आवास का काम पूरा हो जाता तो आवास प्लस शुरू होता परंतु पूरे अभी विभाग की चर्चा में आप अपनी बात रखेंगे बहुत आउसार मिलेगा चलिए माने मंत्री जी मैं आप से जनना चाहता हूँ आपका विभाग बड़ा सक्षम विभाग है माने मंत्री जी आपका विभाग भारी सक्षम एक महने में आपने पूरे प्रदेश का सर्वे करवा दिया 2023 में तो यह मैं आप से यह जानना चाहता हूँ यह सर्वे करवाने की एक महने में चानक सर्वे करवाने की जरुवत क्यों पड़ी और सर्वे के रिपोर्ट के अधार पर जो अनुशंसाएं मिली उसमें आपने क्या-क्या निती कारिकरम सुकार किये और सरवे को रिपोर्ट को सरकार ने क्या सुकार कर लिया मानिय अधिक्ष महुद है क्रिकेट के मैदान में सचिन तिंदुल कर आ जाए या सदन में मानिय अज़र चंद्राकर्टी आ जाए एक जैसी पूर्जा और एक जैसा उत्साह लोगों में होता है मानिय ये फास्ट बॉलर है मानिय महदय के मानिय अश्ट इसके इस पिसे पर कि 2023 के सर्वे सूची एक ही साल में सरकार ने कैसे सर्वे कर लिया ये विभाग मूलता पूरवर्ती मंत्री आप ही रहे हैं आप ही के आधार शिला पर ये विभाग आगे बढ़ता है आपने ही जो परतिमान इस्थापित किये हैं उसको पार करना है पार्ट बढ़िया मैं आप ये जरूर कहना चाहता हूं कि ये जो सर्वे हुआ है इस सर्वे के आधार पर इसका फिर से भृतिक परिक्षंट नहीं हुआ है परंतु इस प्तौ एलिए मों के मकान है कच्ये कमरों वाले कि एक महने के सर्वे में आपको सर्वे की जो जो रिपोर्ट मिली है उसके आधार उस सर्वे रिपोर्ट को क्या आपने स्विकार कर लिया और उस आधार पर आपने क्या नीती कारिकरम बनाएं आपने लिखा उसमें और क्या बजट उसके लिए निर्धारित किया यदि मैं प से पर मैं आप से कहरा था कि सर्वे हुआ है डाटा सामने आया है और उसका अंतिम भौतिक सत्यापन ये होने के बाद उसकी स्विकारिता की बात आती है भौतिक सत्यापन उसमें से एक पोर्शन का किया गया बाकी डाटा का भौतिक सत्यापन नहीं किया गया और वो 47,90 ऐसे तें जिनको इनांकित करके जिनका सर्वे में आया था कि इनके पास एक खच्चा मकान रहने के लिए नहीं है उस पूर्शन का सत्यापन करके उसको सुषिकार करके और उसके योजना बना करके काम किया गया है यह पूरी योजना के पुरा सर्वे होने के बाद आप ने एक कंस करवाया क्योंखी जो बाकी आपके सर्वे के रिपोर्ट हैं वो बड़े सर्मनाख है तो उसằng पर भावतिक सत्यापन है फिर आपके उसके सत्यापन आपने और हेा और आवास जो है और आप करेंगे कि केंधर सरकार करें तो सर inanijke स्थिती है सरवे में तो इसक बागी का होती सत्यापन कर班 आप कब तक करवाने जा रहे हैं कब तक स्विकार करेंगे इसको एक ही का क्यों करवाया और उसमें यह जो 47,090 आवास इन परिवारों को आवास दिया गया यह आवास निया योजना के नाम पर दिया गया माने मौदे और वित्पोशन का विसे है तो यह केंदर के किसी भी योजना का अंश नहीं है यह पूरताराजिका है अर्थात केंदर से किसी वित्पोशन का प्रस्णी वे उध्वूत नहीं होता है मैं आपके इस पूरे विसे के लिए यही कहना चाहता हूँ कि इस पूरे सर्वे को कराने के बाद इसमें बहुत सारे आकड़े आए हैं उन आकड़ों की जानकारी भी आपको उपलब कराई गई है अब परिसिस्ट भी क्या दिया है और क्या क्या हुआ है जितना काम हो सका है इसमें वो आपके समख्ष है इस डाटा को यूज करना या न में आप से आग्रह करूंगा थोड़ा सा जैसे सवुचाले यूक्त परिवार 30 लाख है चतिस गड़ में टोटल परिवार 72 लाख है तो 42 लाख परिवारों के पास सवुचाले नहीं है जब कि 36 गड़ में हमने अनुमती लिए थी 280-290 गाओं को ओडियब घोसित हो चुक है 280 90 गाओं को छोड़के तो यह आप इसको सुरू करेंगे क्या आपने लिखा है उसमें ऐस्थाइविद्ध कनेक्शन 12,36,662 मने इतने अवास में बिजली ही नहीं है तो यह तो 36 गड़ की बड़ी दर्दना की इस्तिति है आप देखिए थोड़ा सा जो आप उज्वला गैस 18 लाग बाटे हैं बोल रहे हैं उज्वला की वेब साइट खोल लीजिए 36 लाग बढ़ दें तो यह पूरा चवुदा कर और आपका या तो घोटाला है एक महने मापने कर लिया या तो इन सब में आप तारवाही कीजिए यह लोग 36 गड़ की स्थिति को बरबाद कर दी है आप शुन लीजिए और यह आप मजदूरी में सनलगन परिवार 25 लाक है एक त्युजाप कार्ड पुल जाप कार्ड को छोड़ दूं एक त्युजाप कार्ड जोहां आपके 32 लाक हैं आप अपनी वेब साइट खोर लीजिए तो आप इस सर्वे को यदी सहीं मान रहें की नहीं मान रहे हैं भौतिक परिक्षन आपने एकी में करवाई इस सर्मना के स्थिति से मुप्त करने के लिए आप तब तक इसका भौतिक परिक्षन करवा के नीती कारिक्रम इसके लिए बनाएंगे या आप इसको अस्विकार करते हैं तो अस्विकार करते हैं यह कहिए सदन म हो और आज के आखड़े दोनों में जमीन असमान कंतर है और इसलिए मैंने कहा कि एक मेने में किया गया सर्वे एक घोटाला है क्रिपिया इस्थिति स्पष्ट कीजिए क्योंकि यह सरकार के द्वारा करवाया गया सर्वे शटिस गड़ोड़ीय फैक नहीं है यह बचाई आप इसलिए अश्टिस महुदे इन सारे आकड़ों को मानिय सदस्यों को भी उपलब्द कराया गया है और यह सारे आकड़े सबके सामने जो सर्वे हुआ है उसमें जो निकल कर सामने आया है डाटा बेस बन जाने के बाद वो मन्तरी जी पचीस लाख आपने लिटके दिया हेक में आपके ही विभाग टेप साइड में 32 लाख हागड़े हैं एक्टिव आप किसको सही मानेंगे मुझको ये बताईए दोनों में से आपके आइस्थाई कनेक्शन दोनों माल हैं भौतिक सत्यापन पूरा नहीं किया गया है ये मंत्री जी का जवाब में आगया है इसके बाद मैंने इसके बाद कोई स्पेसिफिक प्रस नहीं तो करिए इन्होंने पहले ही जवाब में कह दिया कि भौतिक सत्यापन नहीं किया गया है को दोनों बाहने सरकार कहमाननी अध्यकी जी बहुतिक सत्यापन की जरुवत में भावतिक सत्यापन दीख रहा है नहीं करनेक्शंकर नहीं तो कि आवास इनक्र दीख रहे हैं आवास इनके आठ दिख रहे हैं उस आंकड़ेक मानते हैं यह बता दीजिए सत्यापन नहीं कर रहे तो नहीं अधिक्ष महुदें यह जो सर्वे हुआ है सर्वे के आधार पर डाटाबेस बना है और उसके आधार पर एक रिपोर्ट बनी उसमें से एक ही पोर्शन को सत्यापित करके और उस पर करेवाही प्र तो 36 गड़की स्थिति आपके एक सर्वे में जब सर्मनाग दिख रही है तो मेरा आप से आज रहे कि इसको सत्यापन करवाएं मैं मैं दो बातें आप से कहना चाहता हूं इस पर मानिया दिक्ष महुदे मानिया सदस से इस पर निर्णे करके आप कुशी करेंगे या इसका स मेरे प्रस्ण का बंदरी जी ने विस्तित लिखित उत्तर दिया है मुझे उनके उत्तर पर कोई आपती नहीं है मैं सिर्फ दो चीज उनसे जानना चाहता हूं अदेक्ष महुदे कि असंगठित और संगठित मजदूर में क्या वो मजदूर भी सामिल हैं जो यहां से कमाने खाने हैदराबाद जाते हैं उनके लिए कोई विवस्ता जो असंगठित और संगठित मजदूर जो हैदराबाद जाते हैं उनकी सूची वगएरे आपके पास है क्या लिस्ट में एक, दूसरा आपने जो बहुत से काम बताया है, मैं मुझे पढ़के तो अच्छा लगा, शत्यतगर सन निकाप, सन निर्मान कर्मकार मंडल में आपने 30 काम बताया है, और असंगठित कर्मकार में 29 काम, बहुत महत्वपूर्ण है, परिसिस्ट में जो आपने दिया है, तो इन हित्गराहियों का निर्धारन कैसे करते हैं, अधिकारी करते हैं, या जन प्रतिन दी करते हैं, इसमें बहुत करोड़ों रुपिया का वित्रण होता है, और गरीबों को लाब मिलता है, बच्चों की छात्रवित्ती भी आपने लिखा है, सिक्छा लिखा है, चिकित्स में है क्या एक दूसरा ये जो आप जो योजना बना के दो-दो साथ योजना लगग है इसका निर्धारन हिद ग्राही का चैन किस प्रक्रिया से होता है और क्या इसमें विदाया या अन्य जन प्रतिज़ी सामिल रहते हैं क्या मन्नी अध्यक्ष महदाय हमारे वरिष्ट सद्यसों ने बहुत ही महत्पूड बात कहीं है वैसे उन्होंने जो अपने प्रस्ण किये थे उसमें प्रस्ण नहीं किये थे बाकी जो हमारा मजदूरों के लिए सरमिकों के लिए बहुत सारे उजनाएं संचालित हो रहे हैं और उसका जन प्रतिज़ों के सलाम असिरा मजदूरों से कैसे उनको दिक्कत है और केबनेट में इसका फसला होता है कि मजदूरों को किस किस रेट पार उनको अलग-अलग उजनाओं का लाब दिया जाए और जो प्रवासी मजदूर हैं संगठी ता संगठी स्रमिक हैं उनका पंजियन होता है वरतमान में पंजियन असी जार प्रवासी स्रमिक पंजिक्रित हैं इस तरह से और उनको अनेकों अजनाओं का लाव अलग अलग दरों के माध्धम्स मिलता है उनका पंजियन भी होता है और हर चीजों में मजदुरों को कैसे ही हीत हो सके उसके लिए काम किया जाता है मंत्री जी मैं स्पेस्फिक क्वेस्टन पूछ रहा हूं आप तो उस तरह मीरों की नगरी से आये हैं आपको लेबर के प्राबलम के बारे में सबसे ज्यादा ग्यान तो आपके पास है इतनी जो योजनाएं आप संचालित कर रहे हैं सरकार के जनकल्यार कारी कारिक्रम की इसक सब्सक्राइब आज तक कभी इस मिटिंग में गया नहीं हूँ इसलिए आप से पूछ रहा हूं कि बता दिजिए कि क्या इन हितगराहियों के चैन की कोई प्रक्रिया है क्या उनको पैसा देने के लिए पात्र लोगों की स्विक्रिती के लिए कोई मीटिंग होती है और नह संगठी चेत्र के स्रमिकों के योजना आविद्यान नियोजा के माध्यम से मंडल को प्राप्त होता है जिसका प्रिश्यक्षण उप्रान सरम कल्याण आयुक्त द्वरा सुकृत किया जाता है और सकता पड़ता है तो केबिनेट में भी ले जाते हैं और वहां पर आप मेरी ब प słuनिट है तांत्री timer क कैद आउप है इन ये पूठ रहा हूँ मंतली जी कि ये हिद्ग्राइयों का चैन्कों करता है कि इन हिद्ग्राईयों को क्या-क्या देना है जिले वाइज होता है कि मंदल में होता है कि मंतराले में होता है इसको बताइए ना एक और दूसरा ये बता दीजिए कि बिलास्पुर जिले के मजदूरों के हिद्गराईयों के चैन के लिए क्या बिलास्पुर के जन प्रतिनियों को या कौरुबा के जन प्रतिनियों के संद आपके अधिकारी ब मानिय अध्यक्ष महदय, सरमिकों का निर्मार सरमिकों का रूप में 90 दिन से अधिक कारिय करने का प्रमार पत्र जो ठेकेदार सरम नियोजक, सरम निरिक्षक, ट्रेड यूनियन द्वारत जारी हो और अधार कार्ट, बेंग पास्बूक, प्रथम पेज, इसक्रिंग, बारपंजयन होने पंजयन, पांस साल के बायत तसपात, पांस वर्ष में नवीनिकरन, लाइप फोटो, इसके माध्यम से उनका चैन होता है, उस पक्रिया के साथ में उनका लाब दिया जाता है आप ठीक बोल रहे हैं, आप मेरी बंसब नहीं समझ पा रहे हैं, आपकी जानकरी में, इसमें सिमित संख्या नहीं होती है, इसमें लगबग सभी मजदूरों को कि उनके बच्चों की सिच्छा के लिए पैसा देना है, अगर कोई प्लंबर है तो प्लंबर के उनको आजार अगर कोई राज मिस्ति है तो राज मिस्ति के ओजार देंगे, अगर मजदूर है तो मजदूर को खुड़ाई के लिए रापा गैती, खुडाली वो देंगे, ये सभी मजदूरों के लिए है, इस चीछ में कोई सिलेक्शन नहीं है, जितने रोग आवेडन करेंगे उनको स नहीं दे सकते हैं नहीं मेरा मतलब यह मंत्री जी कि कम से कम आप ये तो कर सकते हैं कि हमारे च्छेत के किन किन स्रमिकों को क्या क्या आपने विवस्था दी सुविधा दी उसकी सूची तो आप अपने लोगों से उपलद्ध करवा सकते हैं अपने अधिकारियों से ताकि हम उ कराईए यह मत कराईए मैं थोड़ा डरा हुआ इदर होता है कि पिछली सरकार में यह जो निगव मंडल में जो प्रस्नकाल समाब्थ वह एक बड़े निता कि बहुत खास थे उनकाल प्रस्नकाल समाब्थ अब सुनिय काल की सूचना लूँगा आप महुले की सब्सक्राइब क